Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the mentor पे। और ये तीसरी वीडियो है U P SPECIAL की। अगर आपने पहले की दो वीडियोस मिस कर दी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले, डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले बस मैं ये कहना चाहूँगा कि आपको कोई भी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए आपको सब कुछ याद हो जाएगा और आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram चैनल का लिंक है, आप वहाँ से पीडीएफ ले सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। छाछठ नंबर है आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में कोयला किस क्षेत्र में पाया जाता है? सिंगरौली, सोनभद्र में। 67 उत्तर प्रदेश में बॉक्साइट किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये हो जाएगा बांदा और चंदौली में। उत्तर प्रदेश में डोलोमाइट किस क्षेत्र में पाया जाता है? कजराहट, मिर्जापुर में और बांदा में। 69 उत्तर प्रदेश में रॉक फॉस्फेट किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये हो जाएगा बांदा और मिर्जापुर। 70 नंबर, उत्तर प्रदेश में हीरा किस क्षेत्र में पाया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खासकर छोटे एग्जाम्स के लिए। बांदा और मिर्जापुर में। उत्तर प्रदेश में सोना किस क्षेत्र में पाया जाता है? शारदा नदी एवं रामगंगा नदी के क्षेत्र में और भीकमपुर क्षेत्र में, जो कि ललितपुर में है। 72 उत्तर प्रदेश में तांबा किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये सोनराई क्षेत्र ललितपुर में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम किस क्षेत्र में पाया जाता है? दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ललितपुर में पाया जाता है। 74 नंबर, उत्तर प्रदेश में संगमरमर किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये हो जाएगा मिर्जापुर और सोनभद्र में। उत्तर प्रदेश में जिप्सम किस क्षेत्र में पाया जाता है? झांसी और हमीरपुर में। उत्तर प्रदेश में ग्रेफाइट किस क्षेत्र में पाया जाता है? हमीरपुर में। उत्तर प्रदेश में कांच बालू किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये दोस्तों गंगा यमुना नदी के क्षेत्र में पाया जाता है। 78 नंबर, उत्तर प्रदेश में सेलखड़ी किस क्षेत्र में पाया जाता है? हमीरपुर और झांसी में पाया जाता है। उत्तर प्रदेश में गंगा नदी किस जिले से प्रवेश करती है? बिजनौर से। दोस्तों बिजनौर डिस्ट्रिक्ट है जिस डिस्ट्रिक्ट से गंगा नदी का जो प्रवेश है वो उत्तर प्रदेश में होता है। उत्तर प्रदेश के किस जिले से गंगा नदी बिहार में प्रवेश करती है? तो दोस्तों ये जिला हो जाएगा आपका बलिया, इंपॉर्टेंट जिला है काफ़ी। उत्तर प्रदेश में गंगा नदी से बाएं किनारे से मिलने वाले सहायक नदियां कौन-कौन सी हैं? यानी कि गंगा नदी में जो सहायक नदियां बाईं ओर से मिलती हैं उनका नाम पूछा जा रहा है। वो हो जाएंगी रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक और कोसी।
बयासी नंबर देखते हैं, उत्तर प्रदेश में रामगंगा नदी किस जिले से प्रवेश करती है? बिजनौर से। रामगंगा नदी से किस जिले में मिलती है? मतलब यहाँ पूछ रहा है रामगंगा नदी जो है वो गंगा नदी से किस जिले में मिलती है? कन्नौज जिले में, कन्नौज डिस्ट्रिक्ट में। चौरासी नंबर 84 देखते हैं, गंगा की कौन सी सहायक नदी है जिसका उद्गम मैदानी क्षेत्र से होता है? यह है गोमती नदी। गोमती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? फूल, फूलर झील पीलीभीत में। 86 गोमती नदी गंगा नदी से किस स्थान पर मिलती है? गाजीपुर के कैथी नामक स्थान पर, मतलब एक कैथी जगह है जो कि गाजीपुर डिस्ट्रिक्ट में आती है, वहीं पर मिलती है। सई नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो दोस्तों सई नदी जो है वो गोमती नदी की सहायक नदी है। 88 घाघरा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? दोस्तों ये तिब्बती पठार के मापचा चुंगो हिमनद से इसका उद्गम होता है। 89 क्वेश्चन, लखीमपुर खीरी और बहराइच की सीमा का विस्तार करते हुए कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है? दोस्तों क्वेश्चन आप समझिएगा, लखीमपुर खीरी और जो बहराइच है दो डिस्ट्रिक्ट है, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट का जो बॉर्डर है वो कौन सी नदी बनाती है, मतलब कौन सी नदी फॉर्मेशन करती है बॉर्डर का, वो हो गया घाघरा नदी। और बॉर्डर बनाते ही ये उत्तर प्रदेश राज्य में प्रवेश भी करती है। नब्बे क्वेश्चन देखते हैं, फैजाबाद में घाघरा नदी को और किस नाम से जानते हैं? सरयू। घाघरा का एक और नाम सरयू भी है। इक्यानवे नंबर 91 क्वेश्चन देखते हैं, घाघरा नदी उत्तर प्रदेश के कौन से जिले से बिहार में प्रवेश करती है? यह है बलिया। दोस्तों अभी मैंने आपको गंगा नदी के बारे में भी बताया था, गंगा नदी भी बलिया से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। अब देखिए घाघरा नदी बिहार के छपरा जिले में गंगा नदी से मिल जाती है, यानी कि बिहार में जब मिलती है तो ये सहायक नदी भी हो गई गंगा की। 92 देखते हैं, काली नदी किस नदी की सहायक नदी है? घाघरा नदी की। तिरानवे नंबर, काली नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? पिथौरागढ़ के काला पानी नामक स्थान पर गौरी गंगा मिलान हिमनद से। चौरानवे नंबर, काली नदी को टनकपुर में किस नाम से जाना जाता है? शारदा नदी के नाम से। पंचानवे नंबर देखते हैं, पीलीभीत और नेपाल की सीमा का विस्तार कौन सी नदी करती है? काली नदी या फिर काली नदी का ही नाम है शारदा नदी, जो ऑप्शन में रहेगा वो आपको लगा देना है। काली नदी घाघरा नदी से कहाँ पर मिलती है? बसरा में, जो कि सीतापुर में पड़ेगा। 97 क्वेश्चन है दोस्तों, राप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? धौलागिरी नेपाल में, मतलब राप्ती नदी जो है वो नेपाल से स्टार्ट होती है, उद्गम स्थल उसका नेपाल में है, धौलागिरी में।
रोहिणी नदी किस नदी की सहायक नदी है? राप्ती नदी की। रोहिणी नदी किस स्थान पर राप्ती नदी से मिलती है? गोरखपुर में। सौवां क्वेश्चन है दोस्तों, राप्ती नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये है घाघरा नदी की सहायक नदी। उत्तर प्रदेश में यमुना नदी किस जिले से प्रवेश करती है? ये हो गया सहारनपुर। यमुना नदी किस स्थान पर गंगा नदी से मिलती है? ये प्रयागराज इलाहाबाद में दोस्तों। यहीं पर कुंभ मेला लगता है, माघ मेला लगता है हर वर्ष। 103 नंबर क्वेश्चन है, चंबल नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? जानापाव पहाड़ी, महू जिला, मध्य प्रदेश। 104, कौन सी नदी आगरा और इटावा की सीमा का विस्तार करती है? ये नदी है चंबल नदी। चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? यमुना नदी की, यानी कि चंबल नदी आगे जाकर यमुना नदी से मिल जाती है। चंबल नदी यमुना से कहाँ पर मिलती है? मुरादगंज औरैया में। चंबल नदी की सहायक नदी कौन कौन सी है? शिप्रा, बनास, काली, सिंध। दोस्तों ये काली नदी दूसरी है और जो वहाँ मैंने आगे बताया था वो दूसरी है। 108 नंबर की बात करते हैं, बेतवा नदी किसकी सहायक नदी है? यमुना नदी की। बेतवा नदी का संस्कृत नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेत्रवती। यमुना नदी से बेतवा नदी कहाँ मिलती है? हमीरपुर में। बेतवा नदी पर कौन कौन से बांध निर्मित हैं? पहला तो हो गया माता टीला बांध, जिसे हम लोग रानी लक्ष्मी बांध भी कहते हैं, और दूसरा है राजघाट बांध। 112 नंबर, केन नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? कैमूर की पहाड़ियों से निकलती है नदी। 113 नंबर देखते हैं, केन नदी किसकी सहायक नदी है? तो ये केन नदी जो है वो यमुना नदी की सहायक नदी है। केन नदी यमुना नदी से कहाँ मिलती है? बांदा के भुजहा नामक स्थान पर केन नदी यमुना नदी से मिलती है। दोस्तों इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन होगा, हिंडन नदी किसकी सहायक नदी है? ये यमुना नदी की सहायक नदी है। दोस्तों वीडियो मैं बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनाना चाहता, इंटरेस्टिंग लगे आपको। वीडियो छोटी लग रही है तो आप एक बार में दो से तीन वीडियो देख लीजिए, लीजिए। इसी वीडियो को दो से तीन बार देख लीजिए, आपको सब कुछ अच्छे से याद हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। और अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। अगर आप वीडियो में कोई सुधार चाहते हैं, कुछ आपको कमी लग रही है तो आप वो भी बता सकते हैं। Thanks for watching.